देखिए जहां भी आप देखो देश में नरेंद्रमोदी ने कहा था मेक इन इंडिया कहा था ना अब आप जहां भी देखो मेक इन इंडिया नहीं भीया अब है रेप इन इंडिया रेप इन इंडिया जहां भी देखो अगबार खोलो जारकण में महिला पर बलतकार उत्तर प्रदेश में देखो नरेंद्र मोदी के MLA ने महिला का रेप किया उसके बाद गारी का एक्सेंट हो गया नरेंद्र मोदी एक शब नहीं बोलता हर प्रदेश में हर रोज रेप इन इंडिया नरेंद्र मोदी जी कहते हैं बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ मोदी जी आपने ये नहीं बता किस से बचाना है बी जे पी के MLA से बचाना है और ये देश को बादते हैं दिन बर 24 गंते ये देश को बादने का काम करते हैं दिन बर 24 गंटें का यही काम है एक जात को दूसरी जात से लड़ाएंगे एक प्रदेश को दूसरे प्रदेश से लड़ाएंगे एक धन को दूसरे प्रदेश से लड़ाएंगे हिंदुस्तान को तोरने का बाटने का काम करेंगे 24 गंटा और फिर पूरा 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 पूर कॉल देता हो कि हिंदुस्तान की महिलाओं का बलापकार होना चाहिए घास प्हली बार हुआ है कांग्रेस पार्टी का नेता रेप जैसे संगीन जुर्म को पुलिटिकल मौकरी का हिस्सा बनाता हूँ ये राश्ट के इतिहास में पहली बार हुआ है कि गांधी खांदान का एक बेटा सरयाम कहता हो आओ हिंदुस्तान में परत्कार करो आज मैं जब्धियार से पूठिना जाती हूँ इस सदन के नेटा है राहूल गांधी उनका पुरुष काबलत्कार करना चाहता है राहूल गांधी का यह संदेश Loki जंकटा को कि वो सारवत जिकावां करते हैं कि देश की महिलाउं का पुरुष सांस्दो की बात नहीं है इस सदन का एकहली बार हिंदुस्तान की ओर्तों के बारे में उनका बलात्कार होना चाहिए ऐसे शब्द उसके मुझ से निकल रहे हैं। हिंदुस्तान की किसी महिला से पूट लीजिए अध्यक्ष जी अगर अहवान किया जाए उसके बलात्कार का तो उसे मुझ तोड़ जवाब देना आता है। मेरे फोन पर अभी एक क्लिप है जिसमें नरेंद्र मोदी जी डेली को रेव कैपिटल कहला रहे हैं। उसको मैं ट्विटर पर डाल दूँगा पूरा देश उसको देख सकता है। दूसरी बात में मुद्दा आज जो बीजेपी ने और नरेंद्र मोदी ने और अमिट शाह ने नौर्थ इस्ट को जलाया है। में मुद्दा वो है। अब ध्यान उस मुद्दे से हटाने के लिए नरेंद्र मोदी जी और बीजेपी मेरे उपर ये बोल रहे हैं। मैं यहां स्पष्ट कह देता हूं मैंने क्या बोला मैं रिपीट कर देता हूं मैंने बोला कि नरेंद्र मोधी ने कहा था कि में किन इंडिया होगा हमने सोचा कि अगबारों में में किन इंडिया में किन इंडिया में किन इंडिया दिखाई देगा मगर आज जब हम अकबार खोलते हैं हमें सब जगे रेप इंडिया दिखाई देता है कोई भी स्टेट नहीं है जहां बीजेपी राज कर रही है और तिन भर वहां पर महिलाओं पर बलत्ता नहीं है उनाओं में बीजेपी के मेले ने महिला का रेप किया है बीजेपी के मेले ने लड़की की गाड़ी पर एक्सिडेंट करवाया गया पर नरेंद्र मोधी ने एक शब नहीं कहा। कोई कारवाई ने जिए हुँआ क्या है नरेंद्र भूदी जाए हिंसा का प्रयोग करते हैं इंसा फेल लाते हैं और आज पूरे हिंदुस्तान में हिंसा हैं महिलाओं पर इंसा हो रहे हैं नौर्ट एस्तिमा इंसा हो रहे हैं कử कि अमरीका में जोर्प में हिंदुस्तान की बात नहीं हो रही है और जब बात होती है, एकोनोमी की बात नहीं होती है, अत्याचार, बिविजिन, हिंसा, इन चीजों की बात होती है, जो हमारा रेप्टेशन था, वो पूरा का पूरा उड़ा दिया है, ये बाते मैंने कल अपनी स्पीक में कहीं, नरेंदर मोधी जी को ये भी जवाब देना ह है, मेलाओं की बात तो है, मगर ये भी जवाब देना है, कि हिंदुस्तान की जो एकोनमी थी, उसको उन्होंने नश्ट क्यूं किया, ये भी जवाब देना है, कि हिंदुस्तान के युवा, जिनके पास रोजगार था, उनसे नरेंदर मोधी ने रोजगार क्यू चीना, आप दिल्ली को जिस प्रकार से रेप केपिटल बना दिया है और उसके कारण पूरी दुनिया में हिंदुस्तान की बेज़ज़ती हो रही है और आपके पास माँ बहनों की सुरक्षा के लिए न कोई योजना है न आप पे कोई दम है न आप इसके लिए कुछ कर सकते हैं इतना ही नहीं आप विपश्के नेताओं पर गालिया दे रहे हो जुटे आरोप लगा रहे हो देखिए जहां भी आप देखो देश में नरेंद्रमोदी ने कहा था मेक इन इंडिया कहा था ना अब आप जहां भी देखो मेक इन इंडिया नहीं भीया अब है रेप इन इंडिया रेप इन इंडिया जहां भी देखो अगबार खोलो जारकण में महिला पर बलतकार उत्तर प्रदेश में देखो नरेंद्र मोदी के MLA ने महिला का रेप किया उसके बाद गारी का एक्सेन्ट हो गया नरेंद्र मोदी एक शब नहीं बोलता हर प्रदेश में हर रोज रेप इन इंडिया नरेंद्र मोदी जी कहते हैं बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ मोदी जी आपने ये नहीं बता किस से बचाना है बीजेपि के MLA से बचाना है और ये देश को बाढते हैं दिन बर 24 गंटे ये देश को बातने का काम करते है दिन बर 24 गंटे इनका यही काम है एक जाद को दूसरी जाद से लड़ाएंगे एक प्रदेश को दूसरे प्रदेश से लड़ाएंगे एक धन को दूसरे धन से लड़ाएंगे हिंदुस्तान को तोड़ने का बाटने का काम करेंगे 24 गंटा और फिर पूरा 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 पैसा अधानी अंबानी अधानी अंबानी अधानी अंबानी अधानी अंबानी अधानी अंबानी अधानी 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 तो सही दाम दिल्वाने में जाएगा और आप सब को मिलकर ख़ड़ा होना पड़ेगा एक साथ ख़ड़ा होना पड़ेगा और बीजेपी का लोगों को बताना पड़ेगा चाकरी बात बुल गया ये मुझे बताओ आपका चीफ मिनिस्टर इमांदार है या ब्रश्ट इमांदार है या ब्रश्ट तो मुझे बताओ पुरा जारकन जानता है कि चीफ मिनिस्टर ब्रश्ट आदमी है नरेंद्रमोदी धिनबर कहते हैं मैं ब्रश्टाचार के खिलाब लड़ाई लड़ता हूं तो अगर आप ब्रश्ट चार के खिलाब लड़ते हो तो इसके साथ आप स्थेच पर क्या कर रहे हो है its को Chief You Minister आपने क्यों बनाया इसको आप पर से Chief minister बनाने की कोशिश क्यों कर रहे हो अगर आप इमानदार हो तो इसके साथ क्यों खड़े हो जोकिदार तो यह मैं आपसे कहना कहने आया था गड़ बंदन को पूरा समर्तन दीजिए यहां पे भयंकर जीत होनी चाहिए गड़ बंदन की आप सब का दिल से दिल से बहुत-बहुत धन्यवाद नमस्कार जेहिद